तो नमस्कार बच्चों, स्वागत है आज का सीरीज में। बच्चों, आज हम लेकर आए हैं द्विविखंडन टॉपिक, इसको द्विखंडन भी बोला जाता है, ठीक है। तो ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट काफी टॉपिक है, तो इसको मैं आपको चलिए बहुत ही कम समय में समझाने की कोशिश करता हूँ। देखिए द्विखंडन क्या है, जैसे अलैंगिक जनन की इस विधि में अनुकूल परिस्थितियां होने पर जीव जो होता है वो दो समान संतति कोशिकाओं में विभाजित हो जाता है। इसको आपको हम समझाते हैं। देखिए अनुकूल परिस्थितियां जब होती हैं तो इसमें जीव जो होता है वो दो समान संतति यानी कोशिकाओं में क्या होता है, विभाजित हो जाता है। इसको आपको हम बाई पिक्चर जो है समझाने की कोशिश थोड़ा सा करते हैं, ठीक है। देखिएगा, ठीक है, मैंने बताया क्या कि इसमें जो जीव होता है वो क्या होता है, दो समान भागों में देखिए मैंने आपको क्या बताया कि इसमें जो जीव होता है वो दो समान भागों में विभाजित हो जाता है, ठीक है। तो अभी आप ऐसे देखिए, जैसे ये जीव है एक, है ना, ये सिंपल कोई एक जीव है, तो यहाँ पे धीरे धीरे क्या होगा बेटा, जो उसका केंद्रक होगा ना, ये धीरे धीरे बड़ा होने लगेगा और इस जीव का जो आकार होगा वो धीरे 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 दो भागों में डिवाइड होने जैसा होगा और अंतः केंद्रक दोनों क्या होंगे, अलग अलग हो जाएंगे और अंत में एक ही जीव से अलग अलग दो जीव क्या होंगे, निर्माण हो जाएगा। तो अगर आप इसमें और डेफिनेशन पढ़ें तो क्या होता है, लिखा गया इसमें एक ही जीव दो संतत जीवों में टूट जाता है और इसमें जो जनक की मृत्यु बेटा क्या होती है, कभी नहीं होती, अर्थात वह दो संतति कोशिकाएं बना लेता है। जैसे यहाँ पर देखिए एक जीव है जिसमें इसकी मृत्यु कभी नहीं होगी, ये अपने आप में दो संतति कोशिकाएं क्या कर लेगा, बना लेता है। और यह सामान्यतः एक कोशिकीय जीवों में पाया जाता है। किसमें पाया जाता है? सामान्य रूप से बच्चों में एक कोशिकीय जीव में पाया जाता है। देखिए भाई, एक कोशिकीय जीव होंगे तो वो सिंगल सेल पाई जाएगी, सिंगल कोशिका होती है, पूरे में एक ही केंद्रक पाया जाएगा, तो वो केंद्रक दो भागों में डिविजिबल हो जाता है। अब जब बहुकोशिकीय जीव होते हैं तो उनमें कोशिकाएं क्या होती हैं, बहुत ज्यादा पाई जाती हैं, अलग अलग होती हैं। जब कोशिकाएं ज्यादा होंगी कहने का मतलब, तो उसमें ये जो बहुविखंडन की विधि है ये वहां पर वर्क नहीं कर पाती। तो उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको समझ में आया होगा। आगे देखिए बच्चों, बहुविखंडन भी इसी वीडियो हम आपको समझा देते हैं, ठीक है। बहुविखंडन क्या है, चलते हैं देखते हैं भाई। तो लिखा गया है देखिए बहुविखंडन में कि अलैंगिक जनन की इस विधि में, यानी जो अलैंगिक जनन की विधि होती है ना, क्या लिखा है, जनक शरीर अनेक छोटे छोटे खंडों में विभाजित होकर संतति को जन्म देता है। देखिए अगर आपको समझ में नहीं आया हो तो मैं ऐसा समझा देता हूं। जैसे बताया गया बहुविखंडन में क्या होता है कि इस अलैंगिक जनन की विधि में जो जनक का शरीर होता है, जैसे कि तो यहाँ पे आप नीचे देख लेंगे पिक्चर में आपको दिख रहा होगा, देखिए जैसे जनक का शरीर है तो ये क्या होगा, अनेक यहाँ पे जो अंदर बेटा केंद्रक पाए जाएंगे तो वो निकल करके क्या करेंगे, अनेक छोटे छोटे यहाँ पे जो केंद्रक होगा वो अनेक छोटे छोटे केंद्रकों में विभाजित हो जाएगा और वो धीरे धीरे कोशिका का रूप ले लेंगे। यानी देखो द्विविखंडन में जीव का जो शरीर होगा कोशिका का वो दो भागों में टूटेगा और बहुविखंडन में क्या होगा, बहुत सारे भागों में टूटेगा, ठीक है। तो फिर से इसको एक बार आप समझ लेंगे, डेफिनेशन पढ़िएगा पहले आप। लिखा हुआ है अलैंगिक जनन की इस विधि में, यानी अलैंगिक जनन की जो विधि होती है इसमें जनक शरीर जो होता है वो अनेक छोटे छोटे क्या होता है खंडों में विभाजित होकर संतति को जन्म देता है। जैसे कि कौन? जैसे कि अमीबा, ठीक है, जैसे कि कौन? अमीबा। इसमें जो जनक होता है वो केंद्रक बार बार विभाजित होकर संतति केंद्रक बना रहता, बनाता रहता है। यानी जो जनक केंद्रक होता है बच्चों बीचों बीच में पाया जाता है, मिड में पाया जाता है, तो जनक केंद्रक जो होता है वो बार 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 विभाजित होकर के और अपने आप में संतति केंद्रक क्या करता रहता है, बनाता रहता है, ठीक है। इसमें क्या होता है, अमीबा की जो कोशिका कला होती है, देखिए यहाँ पर जो अमीबा की कोशिका कला जो होती है वो फट जाती है। यानी जो कोशिका होती है बच्चों, जैसे यहाँ पर आप देख रहे हैं तो ये कोशिका है, तो ये कोशिका यहाँ से कवर्ड होनी चाहिए, बंद होनी चाहिए, जैसे ये पूरी बंद है कंप्लीटली, है ना, तो इसको भी यहाँ पे बंद होना चाहिए। लेकिन क्या होता है, यहाँ पर इसकी जो कोशिका की कला होती है, झिल्ली होती है, ये पूरी तरीके से फट जाती है। और जब फट जाती है तो यहाँ से क्या होता है, धीरे धीरे छोटी छोटी संतति कोशिकाएं जन्म ले लेती हैं। संतति कोशिकाएं जन्म लेकर बहुविखंडन की क्रिया को पूर्ण कर देती हैं। तो उम्मीद करता हूं द्विविखंडन और बहुविखंडन आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो बच्चों आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। ऐसे वीडियोस के लिए चैनल को जो है सब्सक्राइब जरूर कर लेना, वीडियो का थोड़ा लाइक कर दो, मोटिवेशन मिलता है, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और वंदे मातरम बच्चों।